हलो दोस्तों सौगा थे आपका स्मार्ट मान यूटुब चैनल में इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ब्लू चिप सेहर क्या होता है ब्लू चिप सेहरों के क्या फायदे होते हैं ब्लू चिप सेहरों की क्या कमिया हैं और क्या आपको blue chip share में invest करना चाहिए ये सभी topics आजम देखने वाले हैं तो सबसे पहले देखते हैं blue chip आखिर होता क्या है आपने देखा होगा कि कैसीनों में सबसे महंगे poker chip को blue chip कहते हैं इसी के नाम पर blue chip stock को ज्यादा तर लोग invest करने के लिए अच्छा मानते हैं क्योंकि आर्थिक मंदी में भी blue chip share की कीमतों पर कोई असर नहीं पड़ता इसलिए blue chip share को लोग काफी अच्छा मानते हैं लेकिन कौन सी company की share blue chip share की category में आते हैं हम कैसे पता करेंगे तो इसको पता करने के लिए आपको 4 points बताऊंगा यदि ये 4 points कोई company clear कर लेते हैं तो आप उन्हें blue chip share मान सकते हैं तहला company का market cap बड़ा होना चाहिए दूसरा सबसे important point ये है company लंबे समय से काम कर रहा हो minimum 10 से 15 साल तो होना ही चाहिए तीसरा company का financial record stable और consistent होना चाहिए चौथा company investor को invest का profit देता हो यदि ये 4 points किसी company में हैं तो आप उन्हें blue chip share मान सकते हैं तो blue chip share की कुछ उधारन हैं जैसे reliance industries, हिंदुस्तान Unilever, HDFC bank, Asian Pants, Tata Consultancy Service ये सभी blue chip share की category में आते हैं और यदि आपको और blue chip company ढूननी हैं तो आप nifty 50 में देख सकते हैं जिसमें आपको इंडिया की top 50 company मिल जाएंगी जिसमें आप ये 4 बताए गए points की जाच करें यदि company ये 4 points clear कर लेते हैं तो आप उन्हें blue chip share मान सकते हैं अब देख लेते हैं blue chip share की क्या फायदे होते हैं तो blue chip share अन्य share की तुलना में काफी stable और सुरक्षित होता है blue chip share आपको लंबे समय तक profit देता रहता है जो आपके लिए income का एक नया source बन जाता है तो देखते हैं blue chip share की क्या कमिया हैं share बजार में blue chip share की कीमत अक्सर अधिक होती है जो आपके सुरुआती investment को बढ़ा सकती है इसका मतलब आपके investment में काफी कम profit भी मिल सकता है जब आप blue chip share की investment की तुलना उसके profit से करते हैं तो आपको काफी कम नजराता है इसके अलावा काई कमपनिया पहले से ही अच्छी तरह से इस्थापित होती है इसलिए इनमें काफी उच्छाल देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये काफी stable होती है तो अब बात करते हैं क्या blue chip share में हमें invest करना चाहिए तो blue chip share में invest करने का निर्णा आप पे depend करता है यदि आपको कम समय में ज़्यादा profit चाहिए उनके लिए blue chip share नहीं है क्योंकि इनका price तेजी से नहीं बढ़ता और जो लोग अपने पैसों को लंबे समय तक सुरक्चित रखना चाहते हैं और साथ ही साथ profit लेना चाहते हैं उनके लिए blue chip share सबसे अच्छा है क्योंकि इन shareों के लंबे समय तक आपको profit देने की संभावना अधिक होती है तो ये रहे blue chip shareों की कुछ जान करियां यदि वीडियो कसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सबस्क्राइब करना यदि कुछ question करना है तो आप comment section पर कर सकते हैं मैं उसका reply जल्द से जल्द देने की कोशिस करूँगा वीडियो देखने के लिए thank you